हेलो एवरीवन, तो ये हमारा दूसरा सेशन है इंग्लिश बूस्टर सीरीज़ का। तो चलिए शुरू करते हैं। डायरेक्शन दिए गए हैं पाँच से बारह क्वेश्चन नंबर के लिए। Fill in the blanks with suitable word given in alternatives. ठीक है, हमें तो फिल इन द ब्लैंक्स का ये क्वेश्चन है। तो फिफ्टीन क्वेश्चन नंबर है कि पनिश्ड रिवॉर्ड, जिस प्रकार पनिश्ड रिवॉर्ड से रिलेटेड है उसी प्रकार काइंडनेस से क्या रिलेटेड है। चार ऑप्शन दिए। तो देखिए, पनिश्ड का मतलब होता है दंड देना, रिवॉर्ड का मतलब होता है सम्मान देना, ठीक है, या कुछ। तो इसी प्रकार काइंडनेस का मतलब होता है उदारता, दयालु, ठीक है, उसी तो इसका ये एंटोनिम था पनिश्ड का रिवॉर्ड, तो हमें काइंडनेस का एंटोनिम बताना है, तो क्या होगा, क्रूएल हो जाएगा ए पार्ट, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन है, he is as dash as bat, तो he is as blind as bat, वो एक जितना कि एक बैट यानी कि चमगादड़ अंधा होता है उसी प्रकार ये भी अंधा है, ठीक है। और यहाँ ब्लाइंडर ब्लाइंडेस्ट कुछ नहीं आएगा। सेवेंथ क्वेश्चन नंबर पढ़ते हैं, horses live in stables and dogs lives dogs lives in, तो इसका सही आंसर होगा बी ऑप्शन नील्स, ठीक है, कैनल्स, सॉरी कैनल्स, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन नंबर है, beef is to cow as dash to sheep, तो जिस प्रकार बीफ काउ से रिलेटेड है उसी प्रकार शीप से क्या रिलेटेड होगा। तो देखिए आपको पता होना चाहिए जो काउ के मांस के, गाय के मांस को हम लोग बीफ बोलते हैं, और उसी प्रकार शीप के मटन, शीप के मांस को हम लोग मटन बोलते हैं, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। और देखिए ये जो पोर पोर्क होता है, ये जो पिग होता है, सुअर होता है, उसके मीट को हम लोग बोलते हैं पोर्क, और चिकन आप लोग जानते ही हो, जो मुर्गा होता है उसका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़ते हैं, a place of for growing crops is is called a, तो फील्ड, फार्म, कोर्टयार्ड या फिर ग्राउंड, तो सही आंसर होगा B option farm. Tenth question देखिए, Kishori Lal is dash one eyed man, तो Kishori Lal is one eyed man या Kishori Lal is an one eyed man, Kishori Lal is the one eyed man, और या फिर नो आर्टिकल। तो देखिए इसमें जो आर्टिकल आएगा वो ए आएगा, एन क्यों नहीं आएगा, क्योंकि वन व आ रहा है, यानी कि एक कांस्टेंट का हमें साउंड मिल रहा है, यानी कि वॉवेल का साउंड नहीं मिल रहा। अगर वॉवेल का होता तो हम एन लगाते हैं। और किशोरी लाल को इतनी बड़ी पर्सनैलिटी तो है नहीं जी उनकी हम पहले दा लगाएं, तो सिंपल ए आएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन पढ़ते हैं, one third of the girls dash pass the C B S E examination. So चार ऑप्शन है, हैज़, हैव, is, was. तो one third of the girls have pass the C B S E examination, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा।
ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, a switch in time dash nine, तो सेव, सेव्ड या सेव या फिर हैज़ सेव्ड, तो सही आंसर हो जाएगा A option saves, a switch in time saves nine. देखिए इसमें कोई रूल नहीं है, ये एक फ्रेज़ है, एक मुहावरा है, तो और मुहावरे में आप कुछ चेंज नहीं कर सकते, उसमें कुछ रूल नहीं लगता, जैसा है वैसा ही आपको याद करना पड़ेगा। तो a switch in time saves nine, ठीक है। तो चलिए करते हैं कुछ और क्वेश्चंस, डायरेक्शंस दिए गए हैं। थर्टीन और फोर्टीन क्वेश्चन के लिए choose the word nearest in meaning to the given word, यानी कि ये जो दो क्वेश्चन आएंगे उनके आपको सिनोनिम बताना है। तो पहला है थर्टीन नंबर परपेचुअल, चार ऑप्शन है एटर्नल, एफेमरल, ट्रांजिएंट या फिर टेम्पररी, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन एटर्नल, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए फोर्टीन्थ, ये हो जाए फोरकास्ट। फोरकास्ट का मतलब होता है अनुमान लगाना किसी चीज़ का पहले से ही, तो इसका सिनोनिम हो जाएगा ए ऑप्शन प्रिडिक्ट, इसका भी मतलब होता है अनुमान लगाना। Choose the word opposite in meaning, यानी कि जो फिफ्टींथ और सिक्सटींथ नंबर क्वेश्चन है इसके आपके एंटोनिम बताना है। तो फिफ्टींथ नंबर का है इमीडिएट, इमीडिएट का मतलब होता है तुरंत, distant, instant, up to date या फिर अर्जेंट, ठीक है। तो सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन डिस्टेंट, ठीक है। आखिरी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोगों को बताना है मैटरनल। मैटरनल का मतलब बता देता हूँ, मातृत्व होता है, इसका एंटोनिम क्या होगा, लविंग, मैट्रोनल, मदरली या फिर पैटर्नल, डी ऑप्शन, ठीक है। तो इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अगर पसंद आया हो तो, और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन पूछिए। धन्यवाद।